कैसे हैं आप दोस्तों, मैं हूं कबीर। दोस्तों मेरे पास दो बहुत ही ज़बरदस्त फ़ोन है। एक है आईकू का Z9s 5g, इसमें काफ़ी ज़बरदस्त डिस्काउंट चल रहा है सेल में, और वीवो का T3 5g। तो इन दोनों की जो प्राइसिंग वगैरह काफ़ी सिमिलर सी थी। पहले इनका प्राइस बीस हज़ार रुपये था, लेकिन सेल में अट्ठारह हज़ार पाँच सौ रुपये का प्राइस हो गया वीवो टी थ्री का, और उस पर भी कोई डिस्काउंट वगैरह चल रहा है जो कि काफ़ी अमेजिंग है। वहीं पे iQOO Z9s का जो प्राइस है वो है बीस हज़ार रुपये का, लेकिन इस पर भी आपको अमेजिंग डिस्काउंट मिलने वाला है। तो डिटेल में कंपेयर करेंगे इन दोनों फ़ोनों का, देखेंगे इन दोनों फ़ोनों में से कौन सा ज़्यादा अच्छा है, किस पे अच्छे डिस्काउंट चल रहा है। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए दोस्तों वीडियो एंड तक देखिएगा। सबसे पहले अनबॉक्स करते हैं हम iQOO के Z9s 5g को, देखते हैं बॉक्स में क्या क्या मिलता है। ऊपर रखा मिलता है हमें हमारा फ़ोन, ग्रीन कलर में हमने इसको मंगाया है। डिटेल लुक दोस्तों इसका बाद में देखेंगे। उसके अलावा बॉक्स के अंदर हमें रखे मिलते हैं कुछ यूज़र मैनुअल कुछ इस तरीके से। उसके बाद रखा मिलता है हमें यहाँ पे एक सिम इजेक्टर टूल, काफ़ी बढ़िया तरीके से ऑर्गेनाइज करके इसमें रखा गया है। उसके बाद आता है दोस्तों रखा हुआ बॉक्स के अंदर एक कवर, ट्रांसपेरेंट सा कवर मिलता है। क्वालिटी वगैरह इसकी काफ़ी बढ़िया है, सॉफ्ट सिलिकॉन कवर है, नीचे चार्जिंग पोर्ट को भी कवर किया गया है, तो स्क्रैचेस वगैरह से काफ़ी हद तक सेफ रखेगा। उसके बाद आता रखा हुआ बॉक्स में एक data cable, type C to USB connectivity के साथ है। क्वालिटी वगैरह इसकी काफ़ी बढ़िया है। अगर इसमें सी टू सी केबल होती तो और भी ज़्यादा बढ़िया हो जाता, लेकिन यहाँ पे USB to C cable मिल रही है। फिर मिलता है अडॉप्टर फोर्टी फोर वाट का fast charging मिलती है इसके अंदर। वीवो की ब्रांडिंग है, आईक्यू का फ़ोन है, लेकिन मोस्ट ऑफ द चीज़ों पे आपको वीवो लिखा हुआ मिलेगा, जैसे कि अडॉप्टर पे भी लिखा हुआ है। अब देख लेते हैं यहाँ पे वीवो के टी थ्री फाइव जी के अंदर हमें क्या क्या मिलता है। तो बॉक्स ओपन कर लिया, अंदर की तरफ रखा मिलता है हमें हमारा फ़ोन, ब्लू कलर में हमने इसको मंगाया है। डिटेल लुक दोस्तों उसका बाद में देखेंगे। उसके बाद ये रखे मिलते हैं कुछ आई नंबर स्टिकर्स, अंदर की साइड में रखे मिलते हैं कुछ यूज़र मैनुअल, वारंटी कार्ड वगैरह। एक मिलता है ट्रांसपेरेंट सा कवर, क्वालिटी इस कवर की आपको बढ़िया मिलेगी। ट्रांसपेरेंट सा कवर, इसमें भी चार्जिंग पोर्ट वगैरह कवर किए गए हैं, स्क्रैचेस वगैरह से काफ़ी हद तक बचा लेगा, सॉफ्ट सिलिकॉन कवर है। फिर आता है सिम इजेक्टर टूल रखा हुआ, एंड में रखी मिलती है दोस्तों data cable, type C to USB connectivity cable मिलती है इसमें, जैसे आईक्यू के फ़ोन में थी वैसे ही इस फ़ोन के अंदर आपको मिलेगी। और चार्जर की क्वालिटी बिल्कुल सेम मिलेगी, 44 वाट का वीवो की ब्रांडिंग के साथ यूएसबी कनेक्टिविटी। तो बॉक्स के अंदर जो कंटेन है इन दोनों फ़ोनों में बिल्कुल आपको सेम टू सेम मिलेंगे, कोई भी चेंजेस नहीं किया गया। डिज़ाइन वगैरह की बात करें तो ये डिज़ाइनिंग में काफ़ी बड़ा फ़र्क मिलेगा आपको। ग्लॉसी डिज़ाइन मिलेगा आईक्यू के Z9s में, और वीवो टी थ्री के अंदर मैट फिनिश का डायमंड कट वाला डिज़ाइन मिलेगा। वैसे तो ओवल शेप में दिया हुआ है यहाँ पे आईक्यू का फ़ोन, जो फीलिंग वगैरह पकड़ने की ग्रिपिंग वगैरह वो आईक्यू में ज़्यादा बेहतर मिलेगी। इसी के साथ दोस्तों बैक पे हमें दो कैमरे मिल जाएंगे यहाँ पे आईक्यू में, और तीन का सपोर्ट मिल जाएगा Vivo T3 5g के अंदर। इसी के साथ दोस्तों आईपी रेटिंग की बात करें तो आईक्यू के अंदर आईपी रेटिंग है I P sixty four और I P fifty four rating है वीवो के टी थ्री के अंदर। तो यहाँ पे पानी वगैरह से काफ़ी हद तक सेफ रहेगा आईक्यू का फ़ोन। उसके अलावा दोस्तों वेट वगैरह की बात करें तो 180 ग्राम्स का वेट है आईक्यू का, और 185 ग्राम्स का वेट है यहाँ पे वीवो का। तो 19-20 का फ़र्क है, कोई इतना बड़ा फ़र्क नहीं है। इन हैंड फील दोनों की आपको काफ़ी बढ़िया मिलेगी। फिंगरप्रिंट वगैरह की प्रॉब्लम दोनों फ़ोनों में देखने को नहीं मिलेगी। मैटी फिनिश होने की वजह से वीवो में तो आपको बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलेगी, आईक्यू में थोड़ी बहुत आ सकती है। यहाँ पर दोस्तों इन दोनों फ़ोन में आपको बढ़िया डिज़ाइन किसका लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वैसे मुझे आईक्यू का डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लगा। तो ऑन कर लेते हैं अपने दोनों फ़ोन और देख लेते हैं इंटरनली फीचर्स वगैरह। कुछ इस तरीके से यूज़र इंटरफेस मिलेगा। इसके अंदर तो आपको कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिलेंगे आईक्यू का और वीवो का।
दोनों का ही बिल्कुल same to same user interface है। आप इनमें से दो कोई भी फ़ोन ले तो कोई भी आपको फ़र्क देखने को नहीं मिलेगा। और मल्टीटास्किंग भी दोनों फ़ोनों में काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस कर दी गई है। आप ऐप ड्रॉअर के अंदर एक और ऐप ड्रॉअर खोल सकते हैं। डिस्प्ले डिज़ाइनिंग की बात करें तो ड्रॉ पंच होल वाले डिज़ाइन है दोनों फ़ोनों में, लेकिन यहाँ पे बेजल्स और नीचे की चिन वगैरह आपको आई क्यू के अंदर ज़्यादा छोटी मिलेगी। कर्व डिस्प्ले होने की वजह से यहाँ पे डिस्प्ले क्वालिटी भी ज़्यादा बढ़िया है। तो दोस्तों पिक्चर क्वालिटी देखते हैं इन दोनों फ़ोनों में से किसकी ज़्यादा अच्छी है। कुछ इस तरीके से आई क्यू के अंदर आपको पिक्चर क्वालिटी देखने को मिलेगी। आई क्यू के अंदर जो आपको डिस्प्ले मिलेगी वो कर्व एमोलेड मिलेगी, उसी के साथ सिक्स पॉइंट एट इंचज़ के आसपास डिस्प्ले साइज़ मिलेगा। फुल एच डी प्लस का दोस्तों सपोर्ट मिलेगा, three eighty eight P P I मिलेंगे और यहाँ पे जो इसकी पीक ब्राइटनेस मिलेगी वो एटीन हंड्रेड निट्स तक मिल जाएगी। उसके अलावा यहाँ पे H D R ten plus का सपोर्ट भी मिल जाएगा, तो ये चीज़ भी आपको बढ़िया मिल जाएगी। यहाँ पे जो पिक्चर क्वालिटी है कर्व होने की वजह से बहुत ही ज़्यादा इनहेंस हो गई है, जो वीविंग एक्सपीरियंस है काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है इस फ़ोन के अंदर। उसके अलावा अगर आप मूवीज़ वगैरह देखते हैं और या यूट्यूब पे वीडियोज़, इंस्टाग्राम पे वीडियोज़ वगैरह स्क्रॉल करते हैं तो आपको आई क्यू के अंदर काफ़ी बढ़िया एक्सपीरियंस दोस्तों देखने को मिल जाएगा। अब बात करते हैं वीवो के टी थ्री फाइव जी की, तो इसके अंदर आपको फ्लैट एमोलेड मिलेगी, कर्व वगैरह नहीं है, तो इस चीज़ का एक्सपीरियंस आपको आई क्यू में ज़्यादा बढ़िया मिलता था। डिस्प्ले साइज भी थोड़ा छोटा मिलेगा आई क्यू के कंपेयर में, ये सिक्स पॉइंट सेवन इंचज़ का लगभग, और यहाँ पे आपको पी पी आई जो मिलेंगे वो थ्री नाइन्टी फाइव मिलेंगे। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे फुल एच डी प्लस का सपोर्ट भी मिल जाएगा इस फोन में। इसकी जो पीक ब्राइटनेस है एटीन हंड्रेड निट्स तक है, जो कि आई क्यू जैसी है बिल्कुल। दोनों फ़ोनों में आपको पीक ब्राइटनेस बिल्कुल सेम मिलेगी। उसके अलावा ये अगर आप ज़्यादा लाइट में यूज़ करते हैं, सनलाइट वगैरह में फ़ोन यूज़ करते हैं, जैसे बाहर आप थोड़ा बहुत फ़ोन यूज़ करते हैं, तो शेडो वगैरह का जो इशू है इन फ़ोनों में इतना ज़्यादा देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि एक तो एमोलेड स्क्रीन है, उसके अलावा ब्राइटनेस वगैरह काफ़ी अमेजिंग है। वैसे इन दोनों में मुझे ज़्यादा अच्छी जो डिस्प्ले क्वालिटी लगी वो यहाँ पे आई क्यू की लगी, क्योंकि H D R ten plus का सपोर्ट भी मिल जाता है, इससे और भी ज़्यादा इन्हेंस हो जाती है डिस्प्ले क्वालिटी। तो दोस्तों आपको इन दोनों फ़ोनों में से किसकी पिक्चर क्वालिटी अच्छी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब देख लेते हैं सेटिंग में चल के इन दोनों फ़ोनों में रिफ्रेश रेट हमें किसका फ़ोन का ज़्यादा बढ़िया मिलता है। तो दोनों फ़ोनों में यहाँ पे एक जैसा ही रिफ्रेश रेट मिलेगा, वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का भी ऑप्शन है और यहाँ पे सिक्सटी हर्ट्ज़ का भी ऑप्शन है, तो दोनों चीज़ें एक जैसी ही मिलेंगी। उसके अलावा दोस्तों टच वगैरह का जो रिस्पॉन्स है और स्क्रोलिंग वगैरह करने में जो स्मूथनेस मिलेगी वो दोनों फ़ोनों में लगभग एक जैसी है। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट मिल जाएगा हमें दोनों ही फ़ोनों में। यहाँ पे इंस्टेंट टच करके अनलॉक किया जा रहा है यहाँ पे फ़ोन, जो टच का रिस्पॉन्स है यहाँ पे और फिंगरप्रिंट का जो स्कैनिंग का रिस्पॉन्स है वो बहुत ही अमेजिंग है, काफ़ी फास्ट है। दोनों में से आप कोई भी फ़ोन ले, इस चीज़ में तो आपको दोनों फ़ोन काफ़ी बढ़िया मिलने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पे इंस्टेंट आप जैसी फिंगर रखेंगे फ़ोन अनलॉक हो जाएगा। तो इस चीज़ में भी दोनों फ़ोन काफ़ी सही हैं। वैसे आई क्यू का ये फ़ोन काफ़ी बढ़िया लगा दोस्तों मुझे, और वीवो के टी थ्री के अंदर भी काफ़ी अमेजिंग फीचर है। लेकिन ओवरऑल मुझे जो यहाँ पे अच्छा एक्सपीरियंस लगा वो iQOO Z9s का लगा डिस्प्ले क्वालिटी में। अब कंप्लीट फिजिकली लुक की बात करें तो दोनों फ़ोनों में नीचे की तरफ मिलेंगे स्पीकर, टाइप सी पोर्ट, एक माइक और सिम लगाने का स्पेस। इन दोनों ही फ़ोनों में थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक नहीं दिया गया, तो आपको टाइप सी वाले ईयरफोन ही खरीदने पड़ेंगे। ऊपर की साइड में मिलते हैं दोस्तों यहाँ पे हमें दोनों फ़ोनों में नॉइज़ कैंसिलेशन माइक और प्लेन सा सरफेस, डुअल स्पीकर का सपोर्ट नहीं मिलता। राइट साइड पे मिलता है हमें दोनों ही फ़ोनों में on off button, volume control keys, fingerprint तो हमें डिस्प्ले में ही मिलता है तो वो हमें राइट साइड पे नहीं मिलेगा, और लेफ्ट साइड पे मिलता है बिल्कुल प्लेन सा सरफेस। इसके अलावा दोस्तों इन दोनों फ़ोनों में आप मेमोरी कार्ड नहीं लगा सकते, सिर्फ डुअल सिम का सपोर्ट दिया गया। अगर आपको इंटरनल मेमोरी वगैरह एक्सटेंड करनी है तो वो इन दोनों फ़ोनों में पॉसिबल नहीं है। इंटरनल स्टोरेज में वन ट्वेंटी एट जी बी है, जिसमें से यहाँ पे लगभग इक्कीस जी बी के आसपास वीवो में डिटेक्ट होकर मिलती है और आई क्यू में चौबीस जी बी के आसपास।
दोनों ही फ़ोनों में आपको एट जी बी रैम मिलेगी वर्चुअली, आप चाहें तो एट जी बी और अपग्रेड कर सकते हैं, तो सोलह जी बी रैम की परफॉर्मेंस मिल जाएगी। एंड्रॉइड का बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन मिल जाएगा फोर्टीन इन दोनों ही फ़ोनों के अंदर, और इनका यूज़र इंटरफेस भी बिल्कुल एक जैसा ही मिलेगा आपको, फन टच ओएस है, तो यहाँ पे आपको यूज़र एक्सपीरियंस में बिल्कुल भी कोई भी फ़र्क नहीं मिलेगा, दोनों में एक जैसा है। इन दोनों फ़ोनों में आपको दो साल के ऑपरेटिंग सिस्टम अपडेट मिल जाएंगे, ओएस आप अपडेट कर सकते हैं, और थ्री ईयर्स के अपडेट मिल जाएंगे आपको सिक्योरिटी के। तो ये चीज़ भी दोनों फ़ोनों में लगभग एक जैसी मिलेगी। उसके अलावा दोस्तों परफॉर्मेंस वगैरह की बात करें तो यहाँ पे परफॉर्मेंस आपको दोनों फ़ोनों में एक जैसी ही है, लेकिन थोड़ा सा आपको टी थ्री के अंदर बेटर मिल जाएगी। अगर आप गेमिंग वगैरह ज़्यादा करते हैं तो टी थ्री में आपको परफॉर्मेंस थोड़ी ज़्यादा बढ़िया मिल जाएगी। इसके अलावा प्रोसेसर वगैरह की बात करें तो मीडिया टेक का Dimensity seventy three hundred processor use किया गया आई क्यू के जी नाइन एस में, और वीवो में मीडिया टेक का डायमेंसिटी सेवेंटी टू हंड्रेड यूज़ किया गया है। लेकिन फिर भी यहाँ पे आपको वीवो के टी थ्री के अंदर ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस मिल जाएगी सेवेंटी टू हंड्रेड प्रोसेसर होने के बाद भी। मल्टीटास्किंग वगैरह भी काफ़ी स्मूथ है। उसके अलावा यहाँ पे गेमिंग वगैरह का जो एक्सपीरियंस है वो भी आपको वीवो में ज़्यादा बढ़िया मिल जाएगा आई क्यू के कंपेयर में। उन्नीस बीस का ही फ़र्क है वैसे प्रोसेसर में, लेकिन आई क्यू के अंदर थोड़ा सा आपको बेहतर ही मिलेगा। उसके अलावा दोस्तों बात करें इनके बैटरी वगैरह की, तो आई क्यू के अंदर आपको fifty five hundred M H की बैटरी मिल जाएगी और vivo T3 के अंदर आपको फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी मिल जाएगी। दोनों ही फ़ोनों में यहाँ पे आपको चार्जर बिल्कुल एक जैसा ही मिलता है, चवालीस वाट का, तो यहाँ पे चार्जर की स्पीड आपको सेम मिलेगी। लेकिन iQOO Z9s के अंदर यहाँ पे बैटरी थोड़ी सी आपको ज़्यादा मिलेगी, लगभग पाँच सौ एम एच ज़्यादा मिलेगी। उसके अलावा दोस्तों बात करें इनकी कनेक्टिविटी की, तो दोनों फ़ोनों में आपको 5g कनेक्टिविटी मिल जाएगी, आप डुअल सिम 5g use कर सकते हैं इन दोनों ही फ़ोनों में। उसके अलावा अगर आप पेन ड्राइव वगैरह यूज़ करना चाहते हैं तो दोनों फ़ोनों में आप पेन ड्राइव भी लगा सकते हैं, यहाँ पे सपोर्ट करता है। उसके अलावा कुछ लोग एन एफ सी वगैरह भी यूज़ करते हैं, तो इन दोनों ही फ़ोनों के अंदर आपको एन एफ सी का सपोर्ट नहीं मिलेगा, जैसे वायरलेस पेमेंट वगैरह हो जाती है। कैमरे की बात करें तो दोस्तों इसका मेन कैमरा फिफ्टी मेगापिक्सल का है, I M X double eight two sensor size के साथ, और सेकंड कैमरा मिलेगा टू मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा। फ्रंट कैमरे की बात करें तो वो काफ़ी ज़्यादा है, सिक्सटीन मेगापिक्सल का है। वहीं पे vivo T3 के अंदर भी आपको सेम कैमरा परफॉर्मेंस मिलेगी, फिफ्टी मेगापिक्सल का I M X double eight two sensor size के साथ आपको कैमरा मिलेगा, सेकंड कैमरा टू मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा और फ्रंट कैमरा सिक्सटीन मेगापिक्सल। तो दोनों फ़ोनों में आपको मेगापिक्सल बिल्कुल एक जैसे ही मिलेंगे। उसके अलावा दोस्तों कैमरे के अंदर ये जो ऑप्शंस होते हैं ये भी आपको बिल्कुल सेम मिलेंगे, night mode, video mode, portrait mode, और यहाँ पर मोड के अंदर और भी ऑप्शन मिल जाएंगे जैसे लाइव फोटोज़ वगैरह का। पिक्चर क्वालिटी की बात करें तो वो भी बिल्कुल एक जैसी, कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं है। डिस्प्ले की वजह से आपको थोड़ा बहुत फ़र्क दिखे वो बात अलग है, लेकिन इनके पिक्चर क्वालिटी में कोई भी फ़र्क नहीं है। दोनों ही फ़ोनों में एक जैसी पिक्चर क्वालिटी, क्योंकि मेगापिक्सल बिल्कुल एक जैसे हैं, कैमरे बिल्कुल एक जैसे हैं और क्वालिटी भी बिल्कुल एक जैसी ही मिलेगी। कैमरे के लिए आप इन दोनों में से कोई भी फ़ोन ले सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों इनकी प्राइसिंग वगैरह की बात करें तो यहाँ पे जो आई क्यू का फ़ोन है वो बीस हज़ार रुपये का, लेकिन इस वक्त अमेजोन में सेल के अंदर जो चल रहा है इसका प्राइस पच्चीस सौ रुपये डिस्काउंट चल रहा है, तो सत्रह हज़ार पाँच सौ रुपये का हो जाता है। Vivo T3 का प्राइस था पहले बीस हज़ार रुपये, लेकिन अब इसका प्राइस अट्ठारह हज़ार पाँच सौ रुपये हो चुका है, उस पर भी आपको पच्चीस सौ रुपये का डिस्काउंट मिलेगा, तो इसका प्राइस हो जाएगा सोलह हज़ार रुपये। तो प्राइस के हिसाब से दोनों फ़ोन काफ़ी ज़बरदस्त हो जाते हैं। इन दोनों फ़ोनों में यहाँ पे पंद्रह सौ रुपये का डिफरेंस रह जाएगा, तो बेस्ट ये रहेगा पंद्रह सौ एक्स्ट्रा दे के आई क्यू का फ़ोन लें, क्योंकि इसके अंदर आपको कर्व डिस्प्ले मिल जाएगी और लेटेस्ट आपको फीचर्स वगैरह भी मिल जाएंगे। I P sixty फोर रेटिंग मिल जाएगी। तो दोस्तों आपको इन दोनों फ़ोनों में से कौन सा फ़ोन ज़्यादा अच्छा लगा ये चीज़ आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। उसके अलावा आप चैनल पर नए अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि लेटेस्ट वीडियोस अब तक आती रहे। इसी के साथ मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में अगली अनबॉक्सिंग या कंपैरिजन के साथ।